श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि आज एक चावल की कटोरी और एक कपूर के टुकड़े वाला उपाय बहुत सारे लोग करने वाले हैं। अब दोस्तों, इस उपाय से जुड़े हुए बहुत सारे प्रश्नों के जवाब आपको अभी तक नहीं मिल पाए हैं कि ये उपाय आखिर हमें किसी लिए करना है और घर के किस सदस्य को करना है, क्या सबको करना है या उस कपूर के टुकड़ों को किस समय जलाना है, कटोरी दरवाजे पर कब रखना है या उस कटोरी के अंदर जो चावल है उसको कहाँ पर डालना है, क्या उसे छत पर डाल सकते हैं या नहीं डाल सकते हैं। इस प्रकार के बहुत सारे सवाल ज़रूर आपको इस उपाय से जुड़े हुए आपके मन में उठ रहे होंगे, जिनका जवाब आपको इस वीडियो में देखने के लिए मिल जाएगा। साथ ही में आपको ये भी पता लग जाएगा कि आप लोगों को कपूर किस समय जलाना है और उन चावलों को कहाँ पर डालना है और उस कटोरी को दरवाजे पर कहाँ पर रखना है और चावल उपाय पूरा होने के बाद आपको इस कटोरी का क्या करना है, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ दोस्तों, यह उपाय यहाँ पर शुरू होता है किस दिन से, पितृपक्ष की जो अमावस्या रहती है उस दिन रात्रि से, ठीक है। तो रात्रि में आपको क्या करना होता है, लगभग रात को आठ बजे से लेकर बारह बजे के बीच में कि एक चावल की कटोरी के ऊपर आपको एक कपूर का टुकड़ा रखना होता है। कपूर का टुकड़ा थोड़ा बड़ी मात्रा में या ज़्यादा मात्रा में रखना होता है ताकि आपका उपाय अच्छे से हो सके। और चावल की कटोरी बिल्कुल फुल यहाँ पर भरी जाती है, वो थोड़ी बहुत खाली आप लोग चाहें तो रख सकते हैं, ठीक है। पर ज़्यादातर जो है आप लोगों को चावल की कटोरी फुल ही भरनी है। उसके ऊपर आपको रखना है ये कपूर का टुकड़ा, रख दिया आप लोगों ने। अब देखिए, इस कपूर के टुकड़े के ऊपर जो आपने चावल की कटोरी के ऊपर कपूर का टुकड़ा रखा हुआ है, इस चावल की कटोरी को पूरा का पूरा उठाकर क्या करना है आप लोगों को, अपने घर के दरवाजे पर लेकर जाना है, ठीक है। आपके घर का जो दरवाज़ा होगा ना, मेन गेट, उस मेन गेट के सीधे हाथ पर, मतलब अंदर से खड़े होकर देखना कि आपका सीधा हाथ कौन सा है, उस सीधे हाथ की चौखट पर आपको यह वाली कटोरी को रखना है, ठीक है। कटोरी आपके घर की जो रसोई घर में उपयोग होती है वो एक मीडियम साइज़ की कटोरी इस उपाय में आप उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों ये तो बात हो गई खुद के घर की। अगर आपका खुद का घर है तो एक मेन गेट, मेन दरवाज़ा आपका होगा, तो वहाँ पर जाकर आप इसे रख सकते हैं। पर जिनके खुद के मकान नहीं है वो लोग क्या करें, तो देखो आपका भी अगर किराए से भी रहते हो तो किराए के घर का भी एक मेन गेट होगा, मतलब जहाँ तक आपका किराए का घर होगा तो वो आपका मेन गेट रहेगा। और जो लोग मल्टीज़ में रहते हैं उनका भी एक मेन गेट होता है, मतलब जहाँ से वो अंदर बाहर आते हैं अपने मल्टीज़ के अंदर या अपने कमरों के अंदर, तो भाई उनका भी एक मेन गेट रहता है, तो वो उस मेन गेट के बाहर ये वाला उपाय करें, ठीक है। तो आप अपने घर के अंदर से खड़े होकर बाहर की साइड देखना कि आपका सीधा हाथ कौन सा है, उस सीधे हाथ की तरफ आपको यह कटोरी रखनी है। अब देखो, इस कटोरी को सुरक्षित रखना सबसे बड़ी बात है, क्योंकि कई सारे लोग उपाय को पूरा करने के बाद ज़रूर comment करेंगे कि हमारी कटोरी हमने रात में रखी थी, या ये जानवर मतलब उठा के ले गया, या ये जानवर चावल खा गया, या हमारी कटोरी को किसी ने गिरा दिया। तो इसीलिए हम आपसे पहले ही बोल रहे हैं कि इस कटोरी को आप थोड़ा सुरक्षित रखें। सुरक्षित कैसे रख सकते हैं वो हम आपको बताते हैं। देखो, इस कटोरी को पहली बात तो आपको बिल्कुल चौखट के ऊपर नहीं रखना है, चौखट के अपने दरवाजे से बाहर की साइड करके रखना है। कहाँ पर रखना है? बाहर की साइड करके रखना है, बिल्कुल चौखट पर, बिल्कुल दरवाजे के ऊपर नहीं रखना है, ठीक है। थोड़ा बाहर की साइड करके आप लोगों को इस कटोरी को रखना है। अब कई सारे लोगों ने ये भी प्रश्न किया कि क्या हम बाहर एक स्टूल रख के जो है रख सकते हैं, तो बिल्कुल रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ी ऊंचाई पर रखोगे तो आपकी कटोरी वगैरह सब कुछ सुरक्षित रहेगी, ठीक है। अब ऊंचाई पर भी रखोगे तो भी बिल्ली का आने का खतरा है, तो भाई उस स्थान पर क्या करो, आप कोई आपके पास कुछ जाली वगैरह की कुछ हो या छन्नी वगैरह कुछ हो तो आप उसे ढक दो। मतलब कहने का ये है कि आपको बिल्कुल पूरा किसी ऐसी चीज़ से कवर नहीं करना है कि वो बिल्कुल पूरा कवर हो जाए, कहीं से उसमें हवा ना जाए। पर छन्नी अगर आप लोग लोगे तो उसमें हवा भी जाएगी, सब कुछ चला जाएगा, ठीक है। छन्नी का प्रयोग मात्र इसीलिए आप लोग कर रहे हो या किसी ऐसे कपड़े का प्रयोग जिसमें से हवा जाती रहे, ठीक है। तो ये बस आप इसीलिए कर रहे हो ताकि आपकी जो कटोरी है वो सुरक्षित रहे और आपका उपाय पूरा हो सके, ठीक है। तो बस कटोरी का मेन ध्यान रखना है, इस चावल के दाने के ऊपर जो कपूर का टुकड़ा रखा हुआ है, ये पूरी कटोरी आपके दरवाजे के ऊपर रात भर सुरक्षित रखी होनी चाहिए। कोई जानवर इस कटोरी को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। अब आप लोग ये भी कहोगे क्या कि इस कटोरी को हम अपने खिड़की पर रख दें या छत पर रख दें, तो नहीं, ऐसा नहीं होगा। इस कटोरी को आपको अपने घर के मुख्य दरवाजे पर ही रखना है। जो मल्टीज़ या किराए के घर में रहते हैं उनका भी एक मुख्य दरवाज़ा है, उन्हें वहीं पर रखना है। और कहीं पर रखोगे तो फिर उपाय काम ही नहीं करेगा, ठीक है। तो करना क्या है, आप लोगों को अपने घर के मुख्य दरवाजे पर ये बाहर की साइड करके आपने कटोरी रख दी सीधे हाथ पर। अब आपको पूरी रात इस कटोरी को वहीं पर रखे रहने देना है अमावस्या की पूरी रात में, ठीक है। पूरी रात ये कटोरी आपके घर के दरवाजे पर रखी रही। अब सुबह जब आप लोग उठोगे तो ऐसा नहीं है कि सीधा आप उठ के इस कटोरी के पास आ जाओगे बिना नहाए धोए, नहीं। आपको इस कटोरी को जब तक हिलाना नहीं है, जब तक छूना नहीं है, जब तक आप अपने मतलब शुद्ध होकर स्नान ना हो जाओ। भले झाड़े झाड़ू वगैरह तो बात की बात है, अगर आप लगाना चाहो तो लगा सकते हो, बाहर की झाड़ू वगैरह पानी छिड़क सकते हो, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आप स्नान वगैरह करके सब कामों से फ्री हो जाओ, उसके बाद में आप लोग आना इस कटोरी के पास में, ठीक है। अब यहाँ पर देखो एक यहाँ पर और निकल कर आता है बात कि जब आप सुबह उठोगे तो कितने बजे आप लोग जो है इस उपाय को पूरा करने के लिए आओगे। तो देखो एक अंदाजे से अगर बताएँ तो सुबह दस बजे तक आप इस उपाय को पूरा कर लेना। अब ये उपाय भले ही आप पाँच बजे कर रहे हो सुबह के, चाहे छः बजे कर रहे हो, चाहे सात बजे कर रहे हो, आठ बजे, नौ बजे, दस बजे, कोई दिक्कत नहीं है, पर दस बजे तक जो है आप इस उपाय को पूरा कर लेना, ठीक है। तो आपके घर के सभी काम हो गए, साफ़ सफाई हो गई, आपने बाहर पानी छिड़क दिया। अब आओ आप अपने घर से एक माचिस लेकर, ठीक है, क्योंकि जो चावल की कटोरी के ऊपर आपने कपूर का टुकड़ा रखा हुआ है इसको आपको जलाना है। ये प्रश्न बहुत सारे लोगों का है कि इस कपूर को हमें कब जलाना है। तो देखो सुबह के समय जब आपका मन कर जाए, जब आप कामों से फ्री हो जाओ, तब आप इसको कर लेना। या तो पहले शुद्ध होकर स्नान करके शुद्ध वस्त्र पहनकर पहले इस उपाय को पूरा कर लेना, झाड़ू पोछा बाद में कर लेना, ऐसा भी कर सकते हो, ठीक है। पर अगर झाड़ू पोछा भी कर लोगे तो कोई दिक्कत नहीं रहेगी, आराम से भी कर सकते हो, कोई ऐसी जल्दबाजी नहीं है। पर दस बजे से पहले कभी भी आप लोग कर लेना, और जल्दी कर सकते हो सुबह उठकर तो जल्दी भी करो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो एक माचिस आप लोगों को लेकर आना है, और माचिस अभी आपको कटोरी को छूना भी नहीं है, ना ही चावल को छूना है, ना ही कपूर को छूना है, ठीक है। बस जो छन्नी आपने ढाकी हुई, कपड़ा ढाका हुआ है सुरक्षित रखने के लिए, उसको हटा दो। उसको हटाने के बाद जो कपूर आप लोगों ने रखा हुआ है, भले ही वो टुकड़ा हो या कपूर की दो तीन गोलियाँ हों जो आपने चावल के ऊपर रखी हुई हैं बीचों बीच, अब आपको क्या करना है, पहले माचिस जलाकर उस चावल मतलब चावल के ऊपर जो कपूर रखा हुआ है उसको जला देना है, ठीक है। इसका कोई समय नहीं है, बस सुबह का समय है, वो भी कब, शारदीय नवरात्रि जब लग जाएंगे उसका पहला दिन, वो भी सुबह सुबह, ठीक है। क्योंकि अमावस्या की रात्रि में हमने शुरू किया, पूरी अमावस्या की रात निकली, सुबह ही कम लग जाएंगे, शारदीय नवरात्रि प्रारंभ हो जाएंगी, ठीक है। तो सुबह सुबह बड़ी आनंद के साथ आप लोग जो है एक माचिस को ले जाकर माचिस को जलाकर आप लोग दस बजे से पहले कभी भी आप इस कपूर के टुकड़े को जला सकते हो, ठीक है। तो आपको सबसे पहला काम ये रहेगा, इस कटोरी को बिना छुए, बिना कुछ करे, बिना हिलाए डुलाए, बस छन्नी उठा लेना जो सुरक्षित रखने के लिए आपने करी थी। एक माचिस जलाकर इस कपूर के टुकड़े को आप जला देना, ठीक है। जब तक कपूर का टुकड़ा ना जल जाए आपको उस स्थान से हिलना नहीं है, ठीक है। अपने सामने ही उस कपूर के टुकड़े को पूरा जल जाने देना है ना। ऐसा ना हो कि आप कपूर के टुकड़े को जला गए और आप अपने दूसरे काम करने लगे, नहीं। अब आपने इस उपाय को पूरा करने का शुरू किया है तो इस उपाय को पूरा ही आप लोगों को करना है ना। तो आप अपनी माचिस जलाकर इस कपूर के टुकड़े में लगाकर इसे जलने दो और जलते हुए देख लो, जब तक ये जल ना जाए वहीं पर खड़े रहो, ठीक है। अभी भी आपको बिल्कुल चावल की कटोरी को हिलाना भी नहीं है जब तक ये कपूर का टुकड़ा पूरा ना जल जाए। तो जैसे ही कुछ समय के अंदर जो है ये कपूर पूरा जल जाए, अच्छे से आग बिल्कुल बुझ जाए, कपूर पूरा जल जाए, उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो चावल होंगे ना, जो कटोरी की आपने मतलब चावल जो भरे हुए हैं, इस चावल की कटोरी को अब आपको उठा लेना है उस स्थान से जहाँ पर आपने दरवाजे के बाहर की साइड रखा हो या मल्टीज़ में या किराए के घर में बाहर की साइड रखा हो ना, अब आपको उठा लेना है, ठीक है। जिन लोगों ने ज़मीन पर रखा है भाई, कोशिश करना कि ज़मीन पर बिल्कुल सीधा ना रखो, कुछ ना कुछ पहले नीचे रख के फिर इस कटोरी को आप लोग रखो, ठीक है। तो आपका कपूर जल गया। अब कपूर जलने के बाद आप इस चावल की कटोरी को उठा लो और पहुंच जाओ किसी भी पेड़ के नीचे। अब देखो यहाँ पर हम ये नहीं बोल रहे हैं कि आप इस पेड़ के नीचे जाओ या उस पेड़ के नीचे जाओ, जिस पेड़ के नीचे पक्षी आते हों दाना चुगने के लिए वहाँ पर जाओ। हर पेड़ के नीचे आते हैं, कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है, चाहे वो केले का पेड़ हो, चाहे वो पीपल का पेड़ हो, चाहे वो बेलपत्री का पेड़ हो, चाहे वो आंवले का पेड़ हो, जितने भी तरह के पेड़ हैं ना, आप उन पेड़ों के नीचे जो पूजनीय पेड़ हैं या जो अच्छे वाले पेड़ हैं या आम के पेड़ के नीचे, आप किसी भी पेड़ के नीचे जाकर यह चावल के दानों को डालकर आ सकते हो। ऐसे मत डालना कि बिल्कुल एक ही जगह आप डालकर आकर थोड़ा फैला देना, जिससे कि जो पक्षी होंगे वो इन दानों को चुग लें, ठीक है। गिलहरी वगैरह, चिड़िया वगैरह सब जो है इन दानों को चुग ले, है ना। तो आपको पूरे में फैला देना है। आपका ये भी सवाल निकल कर आया है क्या इस चावल की कटोरी के चावल को हम अपने छत पर डाल दें? तो देखो छत पर नहीं आपको डालना है, इस बात का ध्यान रखना है। ये उपाय आप लोगों को जो है किसी पेड़ के नीचे जाकर ही इन चावल को फैलाना है। अगर आपकी घर में कोई पेड़ है, ठीक है, जिसके नीचे जो है पक्षी आते हैं, चिड़िया आती है दाना चुगने के लिए, तो आप अपने घर के पेड़ के नीचे इस चावल के दाने को डाल दो। नहीं है तो फिर थोड़ा बाहर देखो, कहीं पेड़ हो अच्छा सा, कोई भी पेड़ हो, इसमें कोई ऐसे रुकने वाली बात नहीं है कि भाई ये पेड़ होगा तो ही आपको ये चावल के दाने डालना है। कोई भी पेड़ हो, किसी भी पेड़ के नीचे जाकर इस चावल के दाने को फैलाए आना और अपने घर वापस आ जाना, ठीक है। उस कटोरी को भी वापस ले आना, उस कटोरी को आपको वहीं पर छोड़कर नहीं आना है। इस कटोरी को वापस से आप अपने कार्यों में प्रयोग कर सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब इस उपाय को किस लिए करना है ये भी आप यहाँ पर बात सुन लो। तो देखो, इस उपाय को आपको इसीलिए करना है ताकि आपके पितृ आपसे प्रसन्न हो जाएं, ठीक है। पहली बात तो ये हो गई। उसके बाद में पितृ आपको आशीर्वाद दें। जब वो आपको आशीर्वाद देंगे तो आपके घर में दुख और समस्याओं का नामो निशान नहीं रहेगा। आने भी वाली होंगी तो वो नहीं आएंगी। साथ ही में आपके जो काम होने वाले हैं या आपको किसी काम में असफलता मिल रही है, आपको उसमें सफलता मिलना चालू हो जाएगी। बहुत से ऐसे काम हैं जो कि इस उपाय को करने के बाद आपके हो जाएंगे। इसीलिए दोस्तों बहुत सारे लोग इस उपाय को करने वाले हैं। आप भी करने वाले हैं या नहीं करने वाले हैं, comment करके ज़रूर बताइएगा। उसके बाद में दोस्तों इस उपाय को लेकर माताओं बहनों के मन में भी कुछ सवाल आए हैं जिनका जवाब हम आपको दे देते हैं। जैसे कि कोई माता बहन अगर रजस्वला धर्म में आ गई है तो क्या वो यह उपाय कर सकती है? तो दोस्तों इसका जवाब है नहीं। अगर कोई भी माता बहन जो है रजस्वला में आ गई है तो भाई वो यह वाला उपाय नहीं कर सकती है, ठीक है, क्योंकि ये उपाय पूजनीय तरीके का है, मतलब भगवान का ही उपाय है और पितरों से जुड़ा हुआ उपाय है, तो कोई भी इस उपाय को ऐसे नहीं कर सकता। रजस्वला धर्म वाली माताएं बहनें इस उपाय को ना करें, यह बात आप लोग ध्यान रख लें। घर का कोई और सदस्य जो है चाहे तो इस उपाय को कर सकता है, चाहे तो कोई बच्चा भी हो तो वो भी इस उपाय को पूरा कर सकता है, ठीक है। और दूसरा जो प्रश्न है वो ये निकल कर आया है कि कोई माता बहन अगर गर्भवती है तो क्या वो ये उपाय को कर सकती है? तो उसका जवाब भी है कि नहीं, कि अगर आपके घर में कोई और व्यक्ति है तो भाई आप उससे ये उपाय करवा लें, क्योंकि उपाय में थोड़ी दिक्कतें आपको हो सकती हैं। इसलिए गर्भवती माताएं बहनें ये वाला उपाय ना करें, आप अपने घर के किसी और सदस्य जो है जो है ये वाले उपाय को करवा लें। अब किस सदस्य को ये वाला उपाय करना है? माताओं बहनों को विशेष रूप से ये वाला उपाय करना चाहिए, पर किसी कारण से अगर माताएं बहनें घर में उपस्थित नहीं है तो पुरुष भी ये उपाय को कर। उसके बाद में दोस्तों अगर आपकी कटोरी रात में कोई जानवर नुकसान पहुंचा देता है या चावल की कटोरी गिर जाती है तो फिर आपका यह उपाय जो है शायद अधूरा रह जाए। पर अगर आपको रात में ही पता चल जाता है कि आपकी कटोरी को कोई नुकसान पहुंचा गया है तो आप उसी समय दूसरी कटोरी रख सकते हैं, ठीक है, इसी तरह से तैयार करके। पर सुबह अगर आप लोग देखेंगे तो फिर आपका ये उपाय आप पूरा नहीं हो पाएगा, उसमें फिर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बस उपाय पूरा नहीं हो पाएगा, ठीक है, बाकी और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अभी भी अगर आपके मन में इस उपाय से जुड़े हुए कोई भी प्रश्न है तो उसे आप हमसे comment करके पूछ सकते हैं। वीडियो मात्र इसीलिए लंबी होती है ताकि आपको समझाने में आसानी हो सके और आपको अच्छे से उपाय समझ आ सके, ठीक है, क्योंकि उपाय में अगर गलती करोगे तो फिर उपाय काम ही कैसे करेगा, ठीक है, इसलिए हम बस आपको समझाने के लिए वीडियो थोड़ा लंबा चला जाता है। बाकी आपको कोई भी अभी भी प्रश्न है तो आप हमसे comment करके पूछ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, jaybholebaba.